सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और घंडी के बटन को भी जरूर दब हलो एन वेलकम तो एडी एजुकेशन मैं हूँ अमिल दिक्षित आज के इस वीडियो में मैं आपको एक इंपोर्टन इंफॉमेशन एक महतवपूर्ण जानकारी देने वाला हूँ एन वेलकम तरफ से जारी गे गए वार्निंग नोट के बारे में अगर आपने उस वार्निंग नोट को नहीं देखा है उसके बारे में नहीं जानते तो इस वीडियो को आकर तक जरूर देखिए सभ आपर एक लाइन में दी गई है लेकिन इसके कई माईने है तो वो हम समझेंगे जो जानकारी यानि कि जारी किया गया है वो उस पेट पर जारी किया गया है जहां पर आप अपना application status आपका admission status जहां पर आप चेक करते हैं, अगर आपने नहीं जानते हैं तो मैं बदालता हूँ कि नियुस देलिट की जो वेबसाइट है देलिट.nios.ac.in इसमें teacher section में जाकर आप जब यहां पर पहुंचते हैं तो अगले page पर आपको यहां पर 6th number पर to know the details करके यह option मिलता है, click here, 6th number चटवे number पर यहां इस पर क्लिक करते हैं तो यहां इस page पर पहुंचते हैं और इस page पर आपको यहां पर मौका दिया गया है कि आप अपना admission का status जान सकते हैं तो यहां पर आप अपना reference number जो box दिया गया है, white सा box है जो उसमें डालकर submit जब करेंगे आपका reference number 10 digit का तो आपकी जो जानकारी है वो आपको screen पर दिखाई देगी जहां पर आपका enrollment number, reference number, माता-पिता का नाम और भी कुछ जानकारी हैं होंगी जिसके साथ में यह भी लिख bank transaction ID भी रहेगा वहाँ पर, तो basically इसके जरीए यह बताने का प्रयास किया गया था कि सिक्षक यह चेक कर सकें, जिस तरह से कई लोगों को दिक्कत आ रही है, कुछ लोग payment करते हैं, हमको नहीं पता होता हमकि हुआ है, नहीं या इससे पहले कोई भी चीज़ उन्हों ने की ह किसी और कारण से उनका admission cancel तो नहीं कर दिया गया है, कई ऐसी चीज़े हैं जो सिक्षकों को confusion में रखती है, तो उसका एक तरह से solution दिया है नहीं वह इसने कि आप इस number को यहाँ पर डालिए अपने reference number को और search कीजिए तो आपको आपकी जानकारी मिल जाएगी, कि आपका admission confirm ह है या नहीं वहाँ पर message दिखाई देता है, तो इस type की चीज इस page पर की गई है, तो अगर आपने नहीं किया है तो आप जरू कीजिएगा, यह बहुत important है अपने admission की जानकारी आप यहाँ पर और कई महिकोर जानकारी हैं आपको देखने मिलेंगी, जो आपको बहुत जरू अब जो warning की मैं बात कर रहा हूं, वो आप नीचे की तरफ यहाँ पर देखेंगे, तो यहाँ एक note दिया गया है, नीचे की तरफ warning note, जहाँ पर लिखा गया है कि National Institute of Open Schooling is not responsible for any inadvertent error that may have trapped in the data being published on net, the data published on net are for immediate information to the learners, तो यहाँ एक तरह से NIOS ने अपने आपको free कर दिया है और इस बात को बोल दिया है कि हम इस बात के लिए जिम्मेदार नहीं होंगे या नहीं है, जो भी जानकारी आपको यहाँ पर दिखाए देगी, उसमें अगर कोई गलती होती है, यानिकि सिख्षों की जानकारी NIOS की जिम्मेदारी नहीं है, तो अब यह किस तरह का sentence है, यह मुझे लगता है कुछ अजीब है, कि NIOS ने इस तरह की बात क्यों लगी है, यहाँ पर किस चीज़ से बचना चाते हैं वो लोग, उन्होंने कहा है कि यहाँ जो भी जानकारी दिखाए जा रही है, the data published on the net are for immediate information to जो भी जानकारी यहाँ पर दिखाए जाएगी, आप देखेंगे, वो हाल की ही जानकारी होगी, immediate जानकारी होगी, जिस सिक्षकों को जानने के लिए, तो इसको उन्होंने कहा है, उसमें कैदर कोई गल्दी होती है, तो इसमें उनकी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी, तो सम सिक्षकों को इससे क्या सबजने की जरूवत है, देखें, NIO उसना यहाँ साफ साफ कहा है, एक तरह से कोई भी गल्ती, कोई भी error इसमें आती है, या पाई जाती है, डेटा जो भी इसमें दिखाई देगा, publish होता है, उसमें उनकी जिम्मेदारी नहीं है, तो यानिकि अब जो भी चीज़ करेंगे, अगर इससे कोई परिशानी होती है, तो NIOS की जिम्मेदारी इसमें नहीं होगी, यह बहुत अजीब बात है, अगर NIOS इस डेटा को दिखा रहा है, तो इसको जिम्मेदारी भी लेना चाहिए, कि यह जानकारी सही है, या नहीं है, या क्या है, उ आप जो जानकारी देखेंगे, अपना रिफरेंस नमबर डालके, आपको वहाँ पर आपका अड़िमिशन स्टेटस दिखाएगा, कि कन्फर्म हुआ है, या नहीं हुआ है, अड़िमिशन कन्फर्म्ड और नॉट, या जो भी जानकारी है, आपका रिफरेंस, आपका जो जानकारी दिखाए जा रही है, माली ज़ा आप आज आप चेक कर रहे हैं, आप फीस भर चुके हैं, लेकिन आपको जो पेमेंट नॉट मेड़ अभी दिखा रहा है, या फिर कोई और कारण है, तो हो सकता है, आप आपका जानकारी अपडेट ना हुई हो, इसलिए आप आपका admission not confirm दिखा रहा हो या आपका brand transaction ID नहीं दिखा रहा हो या कुछ और गलती हो किसी जानकारी में तो हो सकता है आपको इस दोनों बात चेक करें तो अपडेट हो जाए तो यहाँ पर किसी भी जानकारी को देखकर आप एकदम से किसी जीस पर घबराएं नहीं और एकदम स इसे उस पर बहुत जादा विश्वास भी न करें आप अपने इस तर पर अपनी जानकारी को confirm रखें अपने study center पर या आपने regional center पर जो भी जानकारी है अगर आपको लगता है को गलत जानकारी है तो उसको आप confirm जरूर कर लें क्योंकि NIO तो यहां साब कर चुगा है कि उस इसा नहीं होता है कि आपको कोई गडबर लगती है तो आप अपने regional center पर या study center पर या state coordinator से बात करके उस जानकारी की सही इस तरही जान सकते हैं तो आपके लिए सही होगा otherwise आपको NIOS न तो अपना एक तरह से free कर लिया है अपने आपको कि हमारी कोई जम्बेदारी नहीं है तो आप अपनी तरफ से इस चीज़ को याद रखें कि अगर कोई information आशो कर रहा है कोई भी गलत है तो इसको थोड़ा दुनों तक आप चेक करते रहें जब तक यह मौका मिल रहा है और उसके बाद भी अगर वह information बदलती नहीं है या उसमें कोई change नहीं होता है तो आप अ responsible responsible सा एक statement है और इसको उन्होंने clear तो नहीं किया लेकिन इस बास से तो यही चीज़ लेकर सामने आती है तो आपको ध्यान रहना होगा आप अपनी जानकारी को जो भी है उसको गबराए नहीं उसको check करें अच्छे से अगर कुछ ठीक है तो प्रॉब्लम नहीं है और अगर तो ऐसा मेरा suggestion है इस line के अनुसार इस warning के अनुसार तो यह थी वो information जो आप सभी जानना चारता है हम शौर आपको clear हो गया होगा कोई सवाल है तो आप गूस सकते हैं और इस जानकारी को जादा जादा शायर कीजिए इसकी जानकारी शायद कम लोगों को होगी तो like जादा स और आप।